हेलो अब्रिवान, वेकुम टू माई यूट्यूब चैनल यदिकी फ्रेंड आज की वीडियो में बनाएंगे हम ये लाइनिंग वाला हमारा कपड़ा है इस तरह से हमने इसमें ये लाइनिंग अटेच किये है ये आपको कई डिजाइन में मार्केट में इस तरह से मिल जाएंगे तयार लिखिए कितने सारे हैं ये ये हमारे पास ये एक राउंड शेप है और इसका वन साइड तो नॉमल इसी तरह से है और जो इसका वन साइड है इधर से ये चिपक जाता है कपड़े पर यानि कि ये पेस्टिंग वाली वुक्रम होती है नेक लाइन के लिए और इसमें हमें कोई भी गले की सरह से कटिंग नहीं करनी पड़ती है ये हमारे बिल्कुफ नेक पर फिट हो जाती है लेकिन आप अकर किसी छोटे बच्चे का ये कम गहरा गला बनाना चाहते हैं तो आप इसको यहां से उबर से कट कर सकते हैं जिसे कि आप देखेंगे ये गला मैंने कट किया हुआ है और इसको कपड़े पर हम कैसे पेस्ट करेंगे वह मैं आपको बताऊंगे इस तरह से हम ये कपड़ा ले लेंगे और इस तरह से हम पहले इसको प्रेस कर लेंगे और फिर यहां से ये जो एक्स्टर कपड़ा है इसकी हम कटिंग कर देंगे इस तरह से यह मैंने प्रेस करके चिपका लिया है और उसके बाद यहां से जो एक्स्टर कपड़ा था उसको हमने कड़ भी कर दिया है अब यह जो हमारे पास इधर से यह कपड़ा है इसको हम यहां से अंदर की साइड फोल्ड करेंगे यह देखिए इस तरह से यह हमने एक्स्टर कपड़े को यहां पर फोल्ड कर दिया है और आप इसका यह हम सेंटर इस तरह लेते हुए यहां पर इसके कट लगा देंगे करना है इस शर्ट पर पेस्ट तो आप देख सकते हैं जैसे कि यह बहुत ही डाग कलर है हम इसका सेंटर कैसे चेक करेंगे तो यहां से हमने इसका इस तरह से सेंटर देख लेना है और यहां पर चौक से हरका सा निशान लगा देना है इसके सेंटर पर इस तरह से इस तरह से हमने निशान लगाती है एक छूटा सा कट हमने यहाँ पर लगाये हुआ है यह इसका यहाँ पर सेंटर है तो हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं इस तरह से इसका यहाँ पर निशान डाला हुआ है हमने इस कट को इसके साथ मैच करेंगे और यह जो हमने नीचे निशान लगाया था इस निशान को इसके साथ करेंगे और एक यहाँ पर सीधी सिलाई लगाएंगे देखें यहाँ पर यह सिलाई हमने यहाँ से यहाँ तक लगा ली है अब एक सिलाई हम ऐसे में लगाएंगे ताकि यह हमारा गला बिल्कुल हिले नहीं क्योंकि यहाँ पर यह हमने इसमें लाइनिंग यूज की है तो वो हमारी इधर उधर हो सकती है इसलिए हम यहाँ सिला लगांगे मिलक के बुक्रम के बिखके यहां पर किनारी हा पर चारोसाइब पर असका है अब अधि हैं पर हम हम इस prac करेंगे में लिए कि ये ये हमनें हां पर कपी कर ली और हम इसमें चूटे-चोटे से कट लगा देंगे करे 150 इस तरह से इस नेक को हम अंदर के साड ड़़िए और तेंगे इस तरह से इसको अंदर के साड़ देए तो देखीं कितने फिनिंशर्थिंग मेलिए अब से हमारा यह नेक इस तरह से बनकर तयार हो गया है अब । इसी तरह से हम back neck बना लेंगे और इसको attach कर लेंगे so friends I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो वीडियो पसंद आई हो तो please वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए और मेरी सभी वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye